इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी। Eticort छह टैबलेट स्टेरॉइड्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका उपयोग विभिन्न रोगों और समस्याओं जैसे इन्फ्लामेटरी कंडीशंस, ऑटोइम्यून कंडीशंस और कैंसर के इलाज के लिए किया जाता है। Eticort छह टैबलेट प्रतिरक्षा तंत्र की कार्यप्रणाली में बदलाव लाता है और सूजन का कारण बनने वाले पदार्थों का स्त्रवण रोककर काम करता है। इसे खाली पेट या भोजन के बाद लिया जा सकता है। दवा को नियमित रूप से सही समय पर लेने से इसकी प्रभावकारिता बढ़ जाती है। जब तक आपका डॉक्टर आपको बताता है कि रोकना सुरक्षित नहीं है, तब तक दवा को नियमित रूप से ले जाना महत्वपूर्ण है। इस दवा के इस्तेमाल से भूख बढ़ना, वज़न बढ़ना, बार बार पेशाब करने की इच्छा, कुशिंग सिंड्रोम, खांसी, श्वसन तंत्र के ऊपरी हिस्से में संक्रमण, असामान्य तरीके से बालों का बढ़ना, मोटापा और नासोफेरिंजाइटिस जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट से आप परेशान हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएँ। Eticort छह टैबलेट से आपको संक्रमण से लड़ने में मुश्किल हो सकती है। अगर आपको बुखार या गले में खराश जैसे संक्रमण के कोई लक्षण हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएँ। इस दवा को लेने से पहले आप जो भी अन्य दवाएँ ले रहे हैं, तो उनके बारे अपने डॉक्टर को बताएँ। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को दवा लेने से पहले डॉक्टरों से परामर्श करनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।